12 दोस्तो, हवे आपने पाठने समझिये 12 दोस्तो, केम छो? मज़ा माचो? तमे मने ओडखो छो? हुँ भारत रतन एवोर्ड छुँ आपना देश अने समाज माटे जे व्यक्ती खास महत्वाना सेवा कार्यों करे छे ते व्यक्ती ने भारत सरकार भारत रतन एवोर्ड आपी ने सनमानित करे छे अरे 12 दोस्तो, भारत रतन एवोर्ड ए भारतनों सवथी मोटू सनमान धरावतो पुरसकार छे अने आ एवोर्ड आपना देश नी केटलिये महान व्यक्तियों ने आपवा मावयो छे आवी महान व्यक्तियों मा एक छे डॉक्टर बाबा साहे भीमराव आम्बेड कर जेबने भारत माताना साचा रतन गणी ने मरनोत तर भारत रतन एवोर्ड थी सन्मानिक करवामा आव्या हता तो चालो तैयार थाई जाओ आजे हुँ तमने एमना जीवन विशे घणी बदिगवातों कहिश आश्री सो सवासो वर्ष पहला नी आघटना छे छो वरस नी कुमडी वयना एक बाळके पोतानी माता गुमावी छे एना पिता रामजी भाई लशकरी शाड़ामा शिक्षक छे मात्रु सुख गुमावनार पुत्राना वांकडिया वाल मा पिता हाथ पस्वारी रहा छे चारे दिशाव मा एमने जाणे के अंधकार देखाई रहो छे मारा आ सउथी नाना दिकरानू शू थाशे हुँ एनने संभाड़ी शकीश? एनी मातानू स्थान लई शकीश? थोड़ी वार्माज एमने मक्कम निर्धार करी लिधो नानकडा भीमरावने हुँ भणावी गणावीने सारो नागरिक बनावीश त्यारे ज एनी माताने साची अंजली मलशे पिताय पुत्र ने हैया सरसो चापे दिधो शौ वरस नो ए बाड़क ते बिजू कोई नहीं आपड़ा देश ना मंधार ना घडवईया डॉक्टर बाबा साहेब आमबेड कर एमनू मूर नाम भीमराव मात्र छो वरस नी उम्मरे एमनी माता भीमा बाईनू अवसान थयू दलितो अने पीडितो माते जीवन समर्पित करना रा डॉक्टर बीमराव आमबेड करनो जन्म मध्यप्रदेश राज्यना महू गाम्मा चवदमी एप्रिल अधार सो एकाणु मा थैलो भीमराव रंगे घौ वरना हता एमनू कपाल विशार हतू वार तो एवा वाकड़िया के जोनार नी आँख ठरे नाख टचूकणू पड़ आँखो पाणिदार परिवार मा ए सव थी नाना इटले माबापना लाड़कोर सारी पेठे पाम्या परन्तु दूरभाग ये मातानू सुक वहलू छिन्माई गयू ए जमानामा समाजमा गनाती प्रथानू नूशन जोरमा उच नीचना भेदभाव पार विनाना भीमराव ने पन घणू सहन करवानू आवियू भणवामा तेजस्वी एवा भीमराव ने आ अपमान थी खूबज लागी आवतू ए समये आवडत न होती जोवाती गनाती जोवामा आवती हती ए वात एने भारे कडती हती पोते मोटो थाईने आ अन्याईनो विरोध करशे एवो संकल्प करेलो रतन ते कई धां क्यू रहे? भीमराव नी प्रतिभाथी पोर्साईला वडोद्राना महराजा सयाजी राव गायक वाडे एने उच अभ्यास माटे शिश्य वृत्ती आपी पची तो जाने भीमराव ना पगे पांखोज फूटी सनातक थाया पची भीमराव ने वधू अभ्यास माटे विदेश जवानी तक पन सापडी चोमेर अंदकार माँ जाने उजास नू एक कीरण प्रग्टिव विदेश माँ पन भीमराव एवाज विद्या प्रेमी रहा पार विनानी आर्थिक तंगी होवा छता पेटे पाटा बांधी ने तेवो संदर्ब ग्रंथों नी खरीदी करता भीमराव हवे डॉक्टर भीमराव अंबिड कर बन्या एमे पी एच डी औन डी लीट सुधी नी पदवी एमने प्राप्त करी काईदो अने अर्थ शास्त्रा नो अभ्यास एमने लंडन जाईने करियो डॉक्टर अम्बिटकर नी पुस्तक पृति विशे जानी ने तो आपणने आनंद साथे नवाई पढ़ थशे समाई नो मुल्य तेवो समझेया हता अने एटलेज एमनो फुर्सद नो समय वांचन मा व्यतीच थतो अनुकूर्ता थाए के तरत अज तेवो पुस्तकों नी दुकाने पहुची जता आश्रे बे हजार जेटला दुरलब ग्रंथों नो एमने संग्रह करे हतो पेटनी भूक वेठी ने पुस्तक खरिदनार व्यक्ती महान काईदा शास्त्री न बने तोज नवाई डॉक्टर बाबा साहेब तो एवा पुस्तक प्रेमी के दुरलब पुस्तक बेडववा वहली सवारे माईलो लगी चाली ने वांचना लए जाए मोडे सुधी वांचनालाए माँ बेसी ने वांचिया करे त्यांती पाचा आवी ने पाचु वांच वानू छेन नवाई भरी वात संगर्शोवेठी ने आटलू उंचा दरज्यानू शिक्षण मेडवया पची डॉक्टर भीमराव ने नौकरी तो मड़ी परन्तु ए वखतना आपना सामाजिक दूशन अस प्रूश्यतानों पण करवो अनुभव थयो ते एटले सुधी के एमनी ज ओफिसनों पट्रावाडों पण एमनी साथे गेर वर्ताव करतो हतू डॉक्टर आम्बेट करने थतूं के पोते भणी गणीने सारी जग्याई नौकरी करे छे छता जो आ रिते अपमानित्थवू पढ़तू होई तो पची मारा अपन अने आर्थिक रिते नबडाग नाती बंदूओनी स्थिती नीतों वात ची करवी आतो सामाजिक अन्याई कहवाई मानव मात्र समान छे कोई उचूं के नीचूं न थी तो पची आवू केम तेमने मूक नायक नामनू एक पाक्षिक शरू करियू मात्र लेख के पुस्तकों लखी ने तेओ अटकी न गया कर्मशील पण बन्या 20 मी जुलाई 1924 ना रोज एमने बहिशक्रूत हितकारी नी सभा नामनी संस्था निस्तापना करी आ संस्था द्वारा सामाजिक उत्थान नी अनेक प्रवृत्यों थवा लागी छात्रा लयो, वाचना लयो, शैक्षणिक बर्गो अने स्वाध्याई मंड़ों पण खोलवामा आव्या साथे साथे प्रजानी आर्थिक स्थिती सुधारवाना आशय थी अउध्योगिक अने क्रूशी विशयक शाडाओ आस्तंस्था चलावा लागी शिक्षण वगर समाज नो उतकर्ष शक्यज न थी, ए सत्य डॉक्टर आमबेटकर समझी गया हता समाज नी केटलीक जनातियों नी जेमज स्थियों नी स्थिती पन दईनिय हती डॉक्टर बाबा साहेब नु रदय आज जो इने पिगडी जतू स्थियों माटेना समाज ना काईदा इटला तो निर्मम अने आप खुद हता के न पुछो वात डॉक्टर बाबा साहेब आमबेटकरे स्थियों ने पन शिक्षण प्रतिय अभिमुख करी बार लगनानों विरोध करियो विद्वा विवाहननू समर्थन करियो स्त्रीने पन एनों वार्सा हक मलवोज जोईये एवो आगरह सेवनार पन अलबत बाबा साहेब जहता बाबा साहेबनू एक सुत्र गाठे बांधवा जेवू छे शिक्षित बनो, संगठित बनो, स्वाव लंबनज साची सहाई छे ते उस्त्रीने समाजनू आभूशन लिखावता स्वतंत्र भारत मा काईदा प्रधान बनेला बाबा साहेबे भारतिय समविधान मा पर लिंग भेद नश्ट करीने नारीने गौरव प्रद स्थान अपावियो स्थ्रीने शिक्षण मिडववानो, सत्ता स्थाने पहुचवानो, विवाह विच्छेद नो, पितानी मिलकत मा भाग मिडववानो अने पुनह लगनानो अधिकार पन अपावियो काईदाओनी साथे साथे बाबा साहेबे स्थ्री शिक्षण ने उत्तेजन मड़े एवी शुब निष्ठाती प्रेराई ने विद्यार्थियोंने फीमा छूट अपावि, छात्रा लयो बांध्वा माटे विना मुल्य जग्या अपावि, निधी एकत्र करीने भोजननी व्यवस्थापन करावि, इटलूज नहीं, स्त्रीयोंने मतदान करवानो अधिकार मड ए माटे आग्रह सिवनार पन बाबा साहेब जहता, डॉक्टर बाबा साहेब प्रखर देश भक्त पन हता, आजादी ना जंग मा पन एमनी महत्मानी भूमी का हती, महत्मा घान्दी साथे पन एमने कार्य करेलू, एमनी साथे वखतों वखत मद भेदों पड़वा छता, बा सामाजिक अने शैक्षणिक आत्म निर्भरता मा छे, एवू तेओ द्रण पने मानता, विचार पुरुष डॉक्टर बाबा साहेब ना जीवन पर सर्वाधिक प्रभाव बुद्ध, कबीर अने जोती बाफूले नो हतो, बंधार ना घडवईया, डॉक्टर बाबा साहेब बे मूक नायक उप्रांत, बहिश्कृत भारत, जनता, प्रबुद्ध भारत, जीवा समाचार पत्रों पर चलाव्या, पोता ना विचारों एमने किटलाक अंग्रेजी पुस्तकों मा पर प्रगट कर्या छे, जेमा धो प्रॉबलम ओफ रुपी, अने बुद्ध एंड हिस धम मुख्य छे, आवा महान देशभक्त दलितो अने वंचितों ना उद्धारक, गरिबों ना बेली अने स्त्रियों ना पक्ष्थर डॉक्टर बाबा साहिब आमबेटकर नू देहाव सान 6 डिसेंबर 156 मा थायून, परंतु पोता ना महान विचारों थी, तेओ आजे पण आपणी साथे छे, भारत माताना आ साच्चा रत्न ने इस विशन 119 मा आपणा देशे मरनोत्तर भारत रत्न ना इलकाब थी नवाजवा मा आव्या, भारत रत्न अने बंधार ना घडवईयाने डॉक्टर भीमराव आमबेटकर ने रदय पूर्वक वंदन